शुर्वा के नस्ता में चावल फराई किया, अब दो पर में यह देखिए, सेमिय बना रही हूं, यह देखिए, अड़ाई सो गरम से वहिया है, जो हमने भूज रखा है, लेकिन फिर भी मैंने घीव में गरम करूंगी दुबारा से, यह देखिए, और नारियल की घोला हमने घीष लिया हूं, यह देखिए, और आधा रख रखी हूं, चलिए, मैं दूध उबाल लिया हूं, देखिए, एक लीटर दूध है, अब इसमें डेर गिलाश पानी डालूंगी, दो चमच मैंने घीव डाल दिया है, देखिए, और यह तो भूजा हुआ है, लेकिन फिर भी घीव में थोड़ा गरम करूंगे न, तो खुसबू अच्छी आएगी, देखिए, इसमें हमने डाला है, एक गिलाश पानी डाला है, एक लीटर दूध में, यह देखिए, गरम हो गया है दूध, शेमिया भी हो गया है, गरम, यह देखिए, पांच छोहारा ले लिया हूं, इसको भी कुट लेती हूं, इसको भी कुट लेती हूं, और थोड़ा सा काजु और बेदाम, इसको भी हमने माम दस्ता में कुट लेती हूं, शेमिया भूज गिया है, इसकी, माम दस्ता में थोड़ा सा कुट लेती हूं, बेदाम और काजु, देखिए, कुट लिया हूं, देखिए सिमिय अभ उतार देती हूं, रेस बंद कर देती हूं, देखिए ये सब कोट लेया हूं, छोहारा, ये काजु और बेदाम, और नारियल घिस लिया हूं, ये देखिए, तीनो, दूदू बल गया है, ये देखिए, अब सेमरी डालती हूं इसमे, देखिए, सेवय एड़ कर दिया हूँ दूद में ज्यादा उबाल दूँगी तो पूरा हलुआ हो जागा हूँ बस ज्यादा नहीं उबालूँगी में इसके अब गीशा उगा नारियाल सारा डाल देती हूँ इसमें अब गैस बंद कर देती हूँ ने तो हलुआ हो जाएगा एक दम अब सेवाईया बनके त्यार आप चीननी डालूँगी लाश्ट में अब इसमें छोटा सक एक कटोरी चीनी एड कर देती हूँ कम डाली हूँ चीनी तो कि सेवाईया कम मिठा हो तो अच्छा लगता है इसलिए गैस मैंने बंद कर दिया है अब इसको पांच मिनर तक ढख के रखेंगे एक दम गढ़ा हो जाएगा देखना कि भूजे हुए सेवाई ज्यादा उबालना नहीं है देखिए इतना खुसबू आ रही है इस तरह से बनाएए देखिए मैं दो-तिन मिनट के लिए ढख देती हूँ उसके बाद खोल के दिखाऊंगी कि इतना दूद सुख जाएगा शिवाई बन के तियार इस तरह से बनाएए भुजा हुए सेवाई और रोटी सबजी के साथ खाईए वीडियो लाइक कमेड सेर करिए थैंक यू बाई बाई